Hey friends, welcome to my channel. आज मैं आपके साथ चीज़ कॉर्न बॉल की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। तो सबसे पहले मैं आपको इसका चीज़ पुल दिखा देती हूँ। ये बहुत ही ज़्यादा चीज़ी बनता है एंड बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी लगता है। इस वीडियो में मैं चीज़ कॉर्न बॉल के साथ में कवर करने वाली हूँ bread crumbs कैसे बनाना है, इसकी dipping sauce आपको कैसे रेडी करनी है। चलिए फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बनाने वाले हैं bread crumbs. तो bread crumbs अगर आप चाहें तो आप रेडीमेड मार्केट से बाय कर सकते हैं, वो भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आप घर में बनाना चाहते हैं तो इसका तरीका बहुत ही सिंपल है। आपको ब्रेड लेनी है, वाइट ब्रेड लेंगे हम इसके लिए और चारों कॉर्नर्स जो हैं वो इस तरीके से कट कर लेंगे। आप चाहें तो इसमें ब्राउन ब्रेड भी यूज़ कर सकते हैं। इस तरीके से कट करने के बाद ब्रेड में क्योंकि मॉइस्चर होता है तो हम इसका मॉइस्चर ख़त्म करने के लिए इसको तवे पे ऐसे ही सेक लेंगे। दोनों साइड से हम इसे अच्छे से सेकेंगे और जब इसे थोड़ा सा कूल डाउन करके फिर हम इसे ग्राइंडर में डालेंगे। और ग्राइंडर में आपको एक साथ इसको नहीं ग्राइंड करना है, ऑन एंड ऑफ़ करते करते हम इसे ग्राइंड कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने इसे ग्राइंड कर लिया है, इसमें मॉइस्चर बिल्कुल भी नहीं है और जो थोड़ा बहुत है वो हम इसको एयर ड्राई करेंगे, फ़ैन के नीचे रख देंगे जब तक हम अपनी बाकी सारी चीज़ें प्रिपेयर करते हैं तो बाकी का जो मॉइस्चर है वो भी इस तरीके से ख़त्म हो जाता है। नेक्स्ट हम तैयारी कर लेते हैं सॉस की। तो मैं यहाँ पे वाइट Mayonnaise ले रही हूँ, किसी भी कंपनी की आप कोई भी Mayonnaise ले सकते हैं। बेसिकली वाइट Mayonnaise हमें चाहिए।
तो मैंने यहाँ पे ये वाली यूज़ करी है। इसके साथ में हम इसमें ऐड करेंगे one tablespoon red chilli sauce या red hot sauce, one tablespoon tomato ketchup. इन तीनों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हमारी चीज़ कॉर्न बॉल के साथ सर्व करने वाली सॉस जो है वो बिल्कुल रेडी है। नेक्स्ट हम तैयारी कर लेते हैं slurry के लिए। तो इसके लिए हमें चाहिए 2 टेबलस्पून Cornflour या फिर अरारोट अगर आपके पास है तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। 2 tbsp maida, half teaspoon salt और पानी के हेल्प से इसका हमें पेस्ट रेडी कर लेना है। ना थिक हो ज़्यादा ना पतला हो, मीडियम कंसिस्टेंसी का हमें पेस्ट इसका रेडी कर लेना है। तो बेसिकली ये कंसिस्टेंसी इसकी रहनी चाहिए। तो चीज़ कॉर्न बॉल के लिए हमें चाहिए पोटैटो, अनियन, कॉर्न, थोड़ा सा हम हरा धनिया ले रहे हैं। कैप्सिकम में मैंने ग्रीन, रेड एंड येलो तीनों ली है। थोड़ी सी हरी मिर्च ली है। 1 टीस्पून जितना मैंने जिंजर गार्लिक पेस्ट लिया है, 1 प्रोसेस चीज़ ली है और साथ में मैंने यहाँ पे ब्लेंडेड मोज़रेला चीज़ ले ली है। तो इस तरह की ब्लेंड की हुई मोज़रेला चीज़ आजकल मार्केट में ईज़िली अवेलेबल है, आप किसी भी कंपनी की ले सकते हैं। मैंने गो की ली है, आप अमूल की भी ले सकते हैं। इस तरीके से आती है और इसमें आपको ब्लेंड करने की ज़रूरत नहीं है।
ऑरिगेनो या मिक्स्ड हर्ब में से आप कुछ भी यूज़ कर सकते हैं, दोनों में से जो भी आपके पास अवेलेबल हो। साथ में हम यूज़ करेंगे चिली फ्लेक्स। तो मैं यहाँ पे mixed herbs and red chilli flakes use करने वाली हूँ। सबसे पहले फाइन साइड से हम आलू को ग्रेट कर लेंगे। फाइन साइड से ग्रेट करने से क्या होता है कि आलू जो है वो एकदम अच्छे से मैश हो जाएगा। तो इस तरीके से मैं चारों ही आलू को अच्छे से मैश कर लूँगी। आलू मैश हो जाने के बाद हम इसके अंदर डालने वाले हैं two tablespoon onion, two tablespoon corn जिसको मैंने फाइनली चॉप एंड बॉईल कर लिया है, 2 टेबलस्पून कैप्सिकम, थोड़ा सा हरा धनिया, 1 टीस्पून जिंजर गार्लिक पेस्ट, थोड़ा सा हरी मिर्च अपने टेस्ट के हिसाब से, सॉल्ट आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालेंगे, half teaspoon black pepper powder, half teaspoon red chilli flakes, 1 teaspoon mixed herbs या ओरिगेनो एंड साथ में हम ब्लेंडेड चीज़ डाल देंगे इसके अंदर। इसके बाद में मैं इसमें ग्रेट कर दे रही हूँ प्रोसेस चीज़। अब हम इसमें डालने वाले हैं one and half teaspoon cornflour या अरारोट, दोनों में से कुछ भी आप डाल सकते हैं। इन सबको हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है क्योंकि आलू को हमने बहुत ही फाइन साइड से ग्रेट किया था, ये थोड़ा सा स्टिकी हो जाता है। तो जब भी आप इसको बनाएंगे तो पहले हमें ऑयल से हैंड्स को ग्रीस कर लेना है। अगर ऑयल से नहीं करना चाहते हैं तो आपको बार-बार अपने हाथ को पानी से गीला करके भी आप बना सकते हैं। तो इस तरीके से मैं इसको रोल कर लूँगी और क्योंकि चीज़ बाहर आने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा होते हैं जब हम इसे तलते हैं, तो मैं इसे दो बार कोट करूँगी। पहली बार मैं इसे कोट करने वाली हूँ सिर्फ bread क्रम्ब से। तो यहाँ पे इस तरीके से हम रोल बना लेंगे और इसको हम bread क्रम्ब से अच्छे से कोट कर लेंगे ताकि जब हम इसे फ्राई करें तो चीज़ जो है वो ईज़िली बाहर ना आए। तो इस तरीके से मैं सारे ही जो बॉल्स हैं उनको बना के रेडी कर लूँगी और उन्हें एक बार bread crumbs में कोट कर लूँगी। तो यहाँ मैंने सब बना के रेडी कर लिए हैं। अब हम दोबारा इसकी सेकंड कोटिंग करेंगे। तो पहले मैं इसको डाल दूँगी slurry के अंदर और इसको अच्छे से डिप करने के बाद हम इसे दोबारा से bread crumbs में रोल कर लेंगे। तो bread crumbs में आपको इसको अच्छे से रोल करना है और इसी तरीके से मैं सारे ही बॉल्स जो हैं वो बना करके रेडी कर लूँगी। अब आपको मेन इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे ये ध्यान रखनी है कि इसको तुरंत आपको नहीं तलना है। आपको हाफ आवर के लिए इसे फ्रिज में या फिर आप फ्रीज़र में भी रख सकते हैं। इसमें रख देंगे, उसके बाद जैसे ही आपका ऑयल गर्म हो जाए आप तुरंत इसको निकालिए और गर्मा गर्म ऑयल में आप इसको फ्राई करेंगे। तो मैंने यहाँ पे इसको हाफ आवर के लिए फ्रीज़र में रख दिया था और अब हम इसको ऑयल एकदम अच्छे से गर्म कर लेंगे और उसके बाद में हमें एकदम गर्मा गर्म ऑयल में इसको फ्राई करना है। मीडियम टू हाई फ्लेम पे आप इसको फ्राई करेंगे क्योंकि चीज़ क्या होता है कि जब हम फ्रीज़र में रखते हैं काफ़ी ठंडी हो जाती है, जम जाती है, लेकिन जैसे ही वो ऑयल में आती है, गरम तेल में आती है तो उसको मेल्ट होने में थोड़ा सा टाइम लगता है। तो बस इसी टाइम में हमें इसको फ्राई कर देना है क्योंकि ज़्यादा टाइम अगर ये रहेगा तो सारी की सारी चीज़ जो है वो इसमें से बाहर आ जाएगी।
जैसे ही आपको इस टाइप की साउंड आनी शुरू हो जाए, इसका मतलब ये है कि चीज़ जो है वो अब बाहर आने वाली है। तो जैसे ही आपको दिखता है चीज़ बाहर आते हुए, आपको तुरंत इसको ऑयल में से बाहर निकाल लेना है। ज़्यादा देर आपको इसको फिर ऑयल में नहीं रखना है। तो अब मैं इनको बाहर निकाल लूँगी। आप देख सकते हैं थोड़ी थोड़ी जगह से जो चीज़ है वो बाहर आनी शुरू हो गई है। तो बस इसमें हम इसको निकाल लेंगे। और आपको यहाँ पे ख़ास चीज़ ये ध्यान रखनी है कि आप इसे ठंडा करके ही फ्राई करेंगे। आप इसे 15 टू 20 डेज़ के लिए अपने फ्रीज़र में स्टोर कर सकते हैं। अगर कोई गेस्ट आने वाले हैं या बच्चों के लिए आप प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप एयर टाइट कंटेनर में इसको स्टोर करिए और जब भी आपको फ्राई करना है तब आप इसको गर्मा गर्म तेल में डालिए और उसी वक्त आप इसको फ्रिज में से बाहर निकालिए। कैसी लगी आपको ये रेसिपी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और इस वीडियो को शेयर और लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में। Till then bye bye, take care.
You're stuck in a bottle.